लग रहा है ना देख के इस केक को हमने मार्केट से लाया है, पर अब आप भी इसी तरह का केक घर में आसानी से बना सकते हैं क्योंकि इसे बनाना बहुत ही आसान है। Hello friends, welcome to Seema smart kitchen. आज हम देखेंगे दो तरह का केक डेकोरेशन। इसे हर कोई घर में आसानी से कर सकता है, बर्थडे पार्टी हो, क्रिसमस हो या फिर और कोई फंक्शन। अब आप भी घर में इतना ही सुंदर केक बना सकते हैं। पर केक की डेकोरेशन स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर आप चैनल पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कीजिए। चलिए देखते हैं केक डेकोरेशन कैसे करते हैं। इस तरह का ब्यूटीफुल केक बनाने के लिए एक पेपर पे क्रिसमस ट्री का शेप बना लीजिए, छोटे बड़े अलग अलग साइज़ के बनाइए। उसके ऊपर रख दीजिए बटर पेपर। देखिए इस तरह से करना है। अब डार्क चॉकलेट कंपाउंड को डबल बॉयलर मेथड से या फिर माइक्रोवेव में मेल्ट कर लीजिए। इसी तरह से वाइट चॉकलेट कंपाउंड को भी डबल बॉयलर या फिर माइक्रोवेव में मेल्ट कर लेना है। और वाइट चॉकलेट कंपाउंड जिसे हमने मेल्ट किया है उसमें ग्रीन कलर डाल दीजिए। मैंने यहाँ पे येलो और ब्लू डाला है, इससे ही ग्रीन कलर तैयार हो जाएगा। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स हो जाने के बाद दोनों भी चॉकलेट्स को पाइपिंग बैग में भर लेना है और छोटा सा कट लगा देना है और फिर इस तरह से आसानी से डिज़ाइन बना सकते हैं। देखिए इस तरह से एकदम रफली बनाना है, कोई ज़रूरत नहीं कि बहुत सुंदर हो। ध्यान रहे चॉकलेट के ड्राई होने से पहले, सूखने से पहले ही हमें बनाना है। अगर चॉकलेट सूख गई तो आपको फिर से मेल्ट करना पड़ेगा। सेम तरीके से ग्रीन वाले को भी पाइपिंग बैग में भर लेना है, कट कर लेना है और अब इस तरह से शेप देते जाइए जैसा प्लांट का रहता है। आप इसके अलावा दूसरे प्लांट भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक क्रिसमस ट्री बनाया है, आप दूसरे प्लांट भी बना सकते हैं। अगर आप और दूसरे प्लांट की रेसिपी या फिर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। मैं यहाँ पे ज़्यादा बोलूँगी नहीं क्योंकि बोलने के लिए कुछ भी नहीं है। आप सिर्फ देखिए इसे कैसे बनाना है। और अब इसके ऊपर स्प्रिंकल्स लगा दीजिए। ऊपर मैं स्टार स्प्रिंकल लगा रही हूँ, बीच में डाल दीजिए अलग अलग कलर के स्प्रिंकल। पर एक बात मैं ज़रूर बोलूँगी, अगर आपको ये आइडिया पसंद आया है तो फटाफट वीडियो को लाइक करना है। वीडियो ख़त्म होते ही फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अब इसे फ्रिज में आधे घंटे के लिए रख दीजिए, उसके बाद निकालिए। लीजिए तैयार है क्रिसमस ट्री। है ना ये बहुत ही सुंदर। अब इस सुंदर से क्रिसमस ट्री को लगा दीजिए अपने मनपसंद केक पर। केक को कैसे आइसिंग करना है, इसे without tools कैसे आइसिंग करना है, दोनों भी रेसिपी मैं बहुत बार अपलोड कर चुकी हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं केक पर आइसिंग कैसे करना है। यहाँ पे मैं सिर्फ डेकोरेशन बता रही हूँ।
Tree पर बर्फ का आइसिंग का इफेक्ट देने के लिए पिसी हुई चीनी को चाय की छन्नी की सहायता से डाल दीजिए, ये और भी खूबसूरत हो जाएगा। वाव, है ना ये बहुत ही सुंदर। इस तरह का डेकोरेशन तो और भी आसान है। सॉफ्टी के कोन ले लीजिए, कोन को अलग अलग साइज में कट कर लीजिए। जितना बड़ा आपका केक है उस हिसाब से इसे कट कर लेना है। केक से थोड़ा बड़ा रखना है, कुछ थोड़े छोटे रखने हैं, अलग अलग साइज के रखने हैं। देखिए इस तरह से सॉफ्टी कोन को कट कर लेना है। साइज सबके अलग अलग रखें, ये ध्यान रखें। इसके पहले भी मैंने सॉफ्टी कोन से चॉकलेट केक डेकोरेट किया था, उसकी रेसिपी भी आप आई बटन पे देख सकते हैं, यहाँ ऊपर दी हुई है। और अब ले लीजिए केक डेकोरेशन वाली व्हिप क्रीम। व्हिप क्रीम में ग्रीन कलर डाल दीजिए। मैं यहाँ पे ब्लू और येलो डाल रही हूँ। दोनों को मिलाने से ग्रीन कलर तैयार हो जाएगा, जैसा कि मैंने पहले भी किया था। अच्छे से मिक्स कर लेना है। व्हिप क्रीम कैसे बनानी है इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, लिंक आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मिक्स हो जाने के बाद स्टार नोज़ल लगा लेना है पाइपिंग बैग में और व्हिप क्रीम को भर लेना है। और अब रेडी किए हुए केक पर इस तरह से स्टिक कर दीजिए। इसे स्टिक करने के लिए कोई मेहनत नहीं करनी है, सिर्फ थोड़ा सा प्रेस कर देना है, ये स्टिक हो जाएगा। छोटे बड़े अलग अलग साइज़ के लगाते जाइए, जितने आपको लगाने हैं कम या ज़्यादा आसानी से लगा सकते हैं। देखिए कितने आसानी से स्टिक हो जा रहे हैं। और अब सॉफ्टी कोन के ऊपर व्हिप क्रीम लगाते जाइए, थोड़ा सा प्रेस करना है और खींच लेना है। बिल्कुल क्रिसमस ट्री वाला इफेक्ट आ जाएगा। ये दिखने में बहुत ही खूबसूरत दिखता है। वाओ, आप देख सकते हैं कितने आसानी से बन रहा है। अगर आप और भी इसी तरह की केक आइसिंग, केक डेकोरेशन देखना चाहते हैं तो कमेंट जरूर कीजिए। इस तरह सभी सॉफ्टी कोन पे लगा लेना है। ये बहुत ही आसान तरीका है। और ऊपर लगाने के लिए जो हमने सॉफ्टी कोन लिया है उस पर हाथ में लेके इस तरह से डिज़ाइन कर लीजिए। ये भी बहुत ही आसान है, वीडियो में पूरा नहीं दिख पाया है पर आप समझ गए होंगे मैं क्या कर रही हूँ। सिर्फ ऊपर का जो कोन है उसे थोड़ा सा छोड़ देना है पकड़ने के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं कैसे कर रही हूँ। और अब कोन को ऊपर के साइड से पकड़कर केक के ऊपर रख दीजिए। इस तरह से छोटे बड़े अलग अलग साइज़ के रखिए। आप इससे बहुत बड़ा केक भी बना सकते हैं। वाओ, दिख रहा है ना बहुत ही ब्यूटीफुल। इस तरह सभी क्रिसमस ट्री इस पे रख लीजिए और ऊपर की ओर भी लगा लीजिए। देखिए इस तरह से, इस तरह सभी क्रिसमस ट्री बना के लगा लेने हैं। और हर क्रिसमस ट्री के ऊपर लगा लीजिए स्टार स्प्रिंकल और छोटे छोटे स्प्रिंकल, दिखने में और भी खूबसूरत दिखेगा। साथ ही इसके ऊपर भी हम आइस का इफेक्ट दे देंगे। पिसी हुई चीनी से, छन्नी की सहायता से पिसी हुई चीनी से इसके ऊपर आइस का इफेक्ट दे दीजिए, दिखने में और भी खूबसूरत हो जाएगा। है ना ये एक बहुत ही आसान तरीका। इन दोनों में से आपको कौन सा ज़्यादा पसंद आया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें।
क्या आप और भी इसी तरह के आसान से केक डेकोरेशन वीडियोस देखना चाहते हैं और आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। Thanks for watching. Bye bye.